Nervous disorders जो आपने शॉर्ट क्वेश्चंस के हवाले से करने हैं। सबसे पहले इसमें पार्किंसन डिजीज़ जो है बताई गई है, जो कि नर्वस डिसऑर्डर्स है, और इसके अंदर जो इनवॉलेंट्री ट्रिमर्स हैं, यानी आपके अपने कंट्रोल में नहीं रहता, और ब्रेन के अंदर जो है डिसीजन करने की पावर या रिजिडिटी जो है ब्रेन की, वो उसके अंदर प्रॉब्लम आ जाता है। इसके अंदर मेंटल जो फैकल्टीज़ हैं वो इफेक्टेड नहीं होती, लेकिन जो है इसके अंदर सेल डेथ जो है बाज़ औक़ात ब्रेन के एरिया में हो जाती है, और आम तौर पे इसमें डोपामाइन जो है वो प्रोड्यूस होना शुरू हो जाता है। यूजुअली ये फिफ्टी सिक्सटीज़ में डिजीज़ होती है, लेकिन किसी भी और प्रॉब्लम से अर्ली एज में भी हो सकती है। इसके लिए बहुत सारी जो है वो इफ़ेक्टिव ड्रग्स अवेलेबल हैं, जिसमें एल डोपा जो है इसका इफ़ेक्ट सबसे बेटर है। सेकेंड डिजीज़ एपिलेप्सी है, ये कन्वल्सिव डिसऑर्डर्स है नर्व्स का, जो कि बेसिकली एब्रप्ट चेंजेस आ जाती हैं मोटर, सेंसरी, साइकिक या ऑटोमेटिक जो आपके ब्रेन के फंक्शंस हैं उनके अंदर जो है वो प्रॉब्लम आ जाते हैं। अगर तो ये इसका डिजीज़ का जो है बिफोर एज ऑफ थर्टी होती है तो इसके और तरह के सिम्टम्स होंगी, लेकिन आफ्टर एज ऑफ थर्टी इसको आप जो है ऑर्गेनिक डिजीज़ के तौर पे जो है वो एक्ट करते हैं। इसके लिए इलेक्ट्रोसेफेलोग्राफी का टेस्ट करवाया जाता है, जिसको आम जुबान में सीटी स्कैन कहते हैं, और बाज़ू का अल्कोहल जो यूज़ करते हैं यानी शराब पीते हैं उनके अंदर ये डिजीज़ बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाती है। अल्ज़ाइमर डिजीज़ जो है साइंटिस्ट के नाम पे है, अल्ज़ाइमर इसका नाम था, 1907 में इसने डिस्कवर की थी। ये ब्रेन फंक्शन में जो डिक्लाइन होता है यानी आपकी मेमोरी जो है उसका लॉस होना शुरू हो जाता है, जिसको डिमेंटिया कहा जाता है। ये आमतौर पे जेनेटिक प्रॉब्लम की वजह से होता है, यानी किसी फैमिली में ये जेनेटिकली है तो आहिस्ता आहिस्ता विद रिस्पेक्ट टू बढ़ती हुई एल्डरली एज के साथ लोगों में आना शुरू हो जाएगा। फैमिलीज़ में ये डिजीज़ रन करती है और इसके लिए हाई लेवल ऑफ एल्यूमिनियम जो है इस डिजीज़ को बढ़ाने में जो है ज़्यादा असरअंदाज होते हैं। सो इसमें जो है brain function with respect to age जो है वो डिक्लाइन होना शुरू हो जाता है, क्योंकि ये फैमिलीज़ और जेनेटिक बेस है, इसलिए इसका जो है कोई भी इफेक्टिव ड्रग्स इसकी अवेलेबल नहीं है। ड्रग्स का हमारे कोऑर्डिनेशन पे, ब्रेन कोऑर्डिनेशन पे बहुत असर है, जैसे निकोटीन का बताया गया है, जो लोग सिगरेट नोशी करते हैं उनमें इसका बहुत ज़्यादा जो है असर होता है और उससे वॉमिटिंग, डायरिया और बाज़ औक़ात जो है किडनीज़ के ज़रिए से जो है वाटर के जो रिलेशनशिप्स हैं उन पे असर आता है। तो इस तरह जो निकोटीन के या एसिटाइलकोलिन के जो रिसेप्टर्स हैं आपके सिनेप्टिक मेम्ब्रेन में, सेंट्रल नर्वस सिस्टम और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, वो इससे इफेक्टेड होते हैं। हार्ट बीट इंक्रीज हो सकती है, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की जो है मोशन वो इसमें मुतासर हो सकती है और ये ये प्रॉब्लम इससे आ सकती हैं।